haryana में बुलडोजर के जरिए मुख्यमंत्री manohar lal khattar बदमाशों व नशा तस्करों को डोज दे रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं गौरव, आप देख रहे हैं Khbar khidki। मेवात गुरुग्राम में हुई हिंसा और आगजनी की घटना के कुछ ही घंटों के भीतर एक्टिव मोड में आते ही मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने निर्देश दिए कि दंगाइयों को न केवल गिरफ्तार किया जाए बल्कि उनके मकानों पर पीला पंजा भी चलाया जाए। नूंह में हुई आगजनी व हिंसा के बाद शुक्रवार के बाद दूसरे दिन शनिवार को भी ऑपरेशन बुलडोजर चला। पुलिस फोर्स के साथ अधिकारी चार बुलडोजर लेकर नूंह पहुंचे। नूंह केहनल रोड पर करीब तीस दुकानों व मकानों को गिराया गया। इससे पहले शुक्रवार को नूंह में ही पच्चीस घर, दुकानों और रोहिंग्या की दो सौ पचास झुग्गियों पर बुलडोजर चलाया गया। पुलिस ने इन्हें भी अवैध कब्जा करार दिया था। वैसे भी मुख्यमंत्री manohar lal khattar के सख्त एक्शन के बाद प्रदेश में अब तक नशा तस्करों की इकतीस करोड़ की संपत्ति को अटैच किया जा चुका है और तीन दर्जन से अधिक बदमाशों के भी अवैध ठिकाने गिराए जा चुके हैं। उल्लेखनीय है कि नूंह सहित साथ लगते इलाके में इकतीस जुलाई को हुई हिंसा में पाँच सौ वाहनों को आग के हवाले के अलावा साइबर थाने को जला दिया गया था। इस हिंसा में दो पुलिस जवानों व चार नागरिकों की मौत हुई थी। पुलिस ने तुरंत हरकत में आते हुए राज्य में एक सौ दो केस दर्ज करते हुए दो सौ दो लोगों को गिरफ्तार किया, जबकि अठहत्तर को हिरासत में ले लिया। नूंह हिंसा की जांच के लिए स्पेशल टास्क फोर्स की आठ और तीन स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीमें बनाई गई। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार अकेले नूंह में तैंतीस, गुरुग्राम में तेईस, पलवल में अठारह, रेवाड़ी और फरीदाबाद में तीन तीन केस दर्ज किए गए। ये थी हमारी खास रिपोर्ट।